बेटा यह परदे ठीक कर दो, जी मा, ज़रा यह रिमोट पकडाना, जी, चपले भी सेट कर दे, और हाँ एक और चीज, तुम ना, एक मिनट मैं थोड़ा से पानी पीलू, मेरी कोई बात नहीं बात था, पापा सोनो, मेर से नहीं होती है यह पड़ाई वड़ाई अब, छोड पड़ लेता हूँ मेरा ही भविस्त बनेगा बहन, रोटी दे दो, बाबा भूखा है, बाबा, तेरी बहन माई के गई है, आज तो तेरा जीजा भी भूखा है बेबी बेबी डॉल मैं सोने दी बेबी डॉल मैं सोने दी भाई ये क्या कर रहे हो भाई केल ठोक रहा हूँ अरे तिरे बस दिमाग नहीं है क्या चमब से कौन केल ठोकता है बेटा एक्जाम देने जा रहे हो सबसमान रख लिया अब हमारी इज़त भी रख लेना कहा थे रिया के घर किस लिया हाँ दो बार और भाई कहा था इतनी दिनों से कुछ नियार एक सुनार के दुकान खोली थी फिर जेल हो गई क्यों भाई हाथोड़े से खोली थी ना तो बेटा बताओ सबसे तेज कौन सा पंची उड़ता है सर हाथी नलायक तिरे बाप क्या गड़ता है सर वो तो छोटा राजन की गैंग में शार्प्शूटर है बिल्कुल सही जवाब है बिल्कुल सही जवाब जिन्टू बेटा खड़े हो जाओ हाँ जी सर कल स्कूल क्यों नहीं आये थे सर जो जो कल आये थे उनकी क्या आपने सरकारी नोग ने लगवादी बैसाब यह बोरी आपकी है हाँ बेट जाओ मैं इस पर काई के लिए बेट जाएगा बेट जान दो यार ए दादा खरबुजे फट जाएंगे बेट जान वो इसमें खरबुजे है एरे गदे इसमें खीले बड़ी बड़ी एक खरबुजे तेरे फट जाएंगे तुझे पता है राम लाल के लॉंडे की मौत हो गई कईसे कार गुजर गई उसके उपर से हमारे उपर तो हवाई जाए जाए गुजर या हमको कुछ नहीं हुआ मैं हूँ ना बिलकुल जन्नत जुबर जैसी देखो बच्चो हां सर बोलिए एक दिन ऐसा आगा कि धरती पर पानी नहीं रहेगा सब जुजर तु मार जाएंगे फिर तुमी नस्ट हो जाएगी तो सार उसने इंट्यूसन आना है कि नहीं आना है बुलाती है मगर जाने का नहीं अपने को जाने का है पर कोई बुलाती ही नहीं भाई मार्केट में काले मिर्स क्या भाव विक्रिय है 900 रुपे किलो सोचो अगर गोरी होती तो कितना भाव खाती बेबी इरिटेट मत करो थपड़ मार दूँगा दादा भी आपको ऐसे ही मारते थे हां ऐसे ही मारते थे तो यह खांदानी पागलपन कब तत चलेगा भाई साव सेकिंड एंड गरवाली निकाली है और भाई पढ़ाई में क्या कर रहे है भाई इंजीनियर बन गया मैं भाई कौन से इंजीनियर भाई सिविल इंजीनियर बच्चो आज आपका स्कूल में पहला दिन है कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो सर मैंने पूछना है कुछ हां जी बेटा पूछो सर यह छुटिया कब से शुरू होगी भाई साव अब दुबारा नोट बंदी कब होगी बाबा बहुत दूर से आए हैं कुछ दे दो ये लो बाबा दस रुपए बाबा बहुत खुश हुए बोल बच्चा क्या मांगता है मेरे दस रुपए वापिस दे दो नाम क्या है तुम्हारा राजू राजू नाम है मेरा बेटा आपके स्कूल से फोन आया था अच्छा क्या बोला उन्होंने कल पैरेंस टीचर मीटिंग है और तुमारी मेडम ने मुझे बुलाया है पापा बुलाती है मगर जाने का नहीं अबे पढ़ाई के साथ क्या कर रहा है तू भाई किलवार अच्छा बेटा बताओ बिजली कहां से आती है पापा मामा जी के घर से अच्छा वो कैसे बापा जब भी बिजली जाती है आपी तो काट्यों की सालों ने बिजली का आती है तू शादी करेगा किस से दाजी से ओए शर्म नहीं आती दादी से वो मेरी मा है तो आपने मेरी मा से क्यों शादी की एक्जाम के दस दिन पहले पांच दिन पहले एक दिन पहले पर ले जुगाड पर ले भर ले कोई जुगाड बाबा हावत्स मेरी इंजिनेरिंग पुरी हुए आगे क्या करू ए इसके लिए भी एक चटाई डाट रहे अपनी बिराद रिकाए अरे बेटा क्या चल भाई lifting एसे वीडियो बना रहा था अच्छा आज़ा कियो बेठा Satya उदा गोरओ च боль न सबसे क्यों क्यों बैठाई बेठा बेटा अरे अपना दोस्त समझ के ही बता दे अब क्या बताओ यार तेली भाबी आईफोन गावन मांगरी गया पपू बेटा, स्टेंड अप जी सर बताओ, अकबर का जनम कब और कहां हुआ सर मैं तो स्कूल पढ़ने आता हूँ देलीवरियां थोड़ी कराता हूँ भाई इतना उदाज केसे आज भाई यार मेरी गल्फ्रेंड मुझे छोड़ के चली गई तो भाई क्यों टेंसन लेता है, ऐसी 36 आईगी अरे यार ये 36 इथी क्या कर रहे हो भाई शॉपिंग के लिस्ट बना रहा हूँ अच्छा भाई सबसे पहले हम क्या लेंगे कर जा होमवर्क कहा है तुम्हारा मैं मैं हॉस्टेल में रहता हूँ हा तो होमवर्क हॉस्टेल में कैसे हो सकता है गली गली तेरी लाह जली जी और बाहू बाली योड़ हाँ हाँ भाई भाई तेरी वीडियो बाहरे लोगई पांसो फोलोवर होगे तेरे अच्छा दिखा देख कौन है तुम साले बड़े लोग दिखेनी तलवे चाटना जाते है हाँ हाँ बेटा ABCD सुनाओ ABCD और सुनाओ और तो सब बढ़िया है आप सुनाओ अपनी भीबी को माई के बेजने के तरीक है आप चलो बच्चो अब क्लास खतम हो गई है बच्चे तुझे स्वर्ग मिलेगा ला दक्सना दे बाबा मैंने दक्षीना में दिल्ली दी दिल्ली क्या तेरी है तुझे स्वर्ग्या तेरे बाप का है जो वाँ पे पिलोट कारता फिर रहा है भगवान इस सुर्पास करा देना प्लीज अगले साल ते शुरू से बढ़ाई करूंग प्लीज बगवान कैसा लगा मेरे मिजाग भाई हाँ मुझे पार्टी कब देगा सीने में दर्द होता है हम बीड़ी पीते हो जला लीजिए करूनवारस करूनवारस यह कोन है गलफ्रेंड है भाई हाँ बेबी सूने का ही पिंजरा क्यों ना हो दोता उसके अंदर मस्त है क्योंकि खाने के लिए दरदर बटकने की जरूरत सुब़ शुब़ जो ग्रहनी होगी जिसके घर में वो तोता रहता होगा वो सुब़ शुब़ इसको परोटा बनाके खिलाएगे बच्चे आएगे कभी-कभी काजु खिलाएगे कभी बदाम किलाएगे अमरूद काटके खिलाए जाएगा अरी मिर्श खिलाएगे मिठ्चु मिठ्चु करते हैं ना मिठ्चु मिठ्चु बच्चु वो मिठ्चु भी आ जाता आके चमसे लाता हुआ और उससे बड़ीया जिंदगी क्या है तीनों टाइम का खाना बिल्ली खाये की नहीं सुरक्षित है पानी लगेगा नहीं, सुरक्षित है, हर तरीके से सुरक्षित है, लेकिन ये जिन्दगी है, क्या गंटा जिन्दगी है, ये कोई जिन्दगी है, ये जिन्दगी, कोई जिन्दगी है, उससे बहतर आकाश में उड़ता, सौ साल की जगा साला, तीस साल जीता, लेकिन जीता त चाहिए हाँ भाई एक भी नंबर काई नहीं होता ये बताओ टीवी कितने घंटे देखते हो सर जीरो घंटा और वाट्साप तीन घंटा और दोस्तों के साथ एक घंटा और स्लीपिंग छे गंटा और टिक टोक चोदा गंटा फिर पढ़ाई घंटा एक कुट्टा बैठा है एक शेर बैठा है सुरील राणा जी सुनना एक कुट्टा एक शेर लाठी लो और कुट्टे के मारो कुट्टा लाठी पकड़ लेगा आगे के दोनों हाथ से लाठी पकड़ लेगा अब वोई लाठी शेर के मारो शेर निप्टा देगा कुट्टे को लगता है समस्या लाठी है शेर को पता है लाठी समस्या नहीं है समस्या वो है जो पीछे से भांज रहा है इसको लिप्टा दे है न वो कहते हैं कि आँख ने फल देखा तो मन में लालसा हुई अब आँख तो फल देखने तोड़ने जा नहीं सकती फल देखा आँख ने गए पैर अब पैर ने देखा तो पैर तोड़ नहीं सकते फल तोड़ा हाथ ने जिसने देखा वो गया नहीं जो गया उसने तोड़ा नहीं जिसने तोड़ा उसने खाया नहीं जिसने खाया उसमें रखा नहीं चला गया पेट में और थोड़ी देर में जब माली ने देखा तो डंडे लगे पीठ को पीठ ने बोला हाय मेरा क्या कसूर था लेकिन जब डंडे लगे पीठ को तो आसुन निकले आँख से देखा उसी ने था झाल में पाल आया